Hello everyone, welcome to my channel. Hope आप लोग अच्छे होंगे और आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही होगी। आज का जो चैप्टर आज मैं आप लोगों को कराने वाला हूँ alpha numeric series. समझिए, अगर आप यहाँ से इस सारे कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ लेते हैं तो आप एग्ज़ाम में बहुत ही ईजिली फाइव नंबर गेन कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत ही ईजी पूछे जाते हैं और बहुत छोटा सा चैप्टर है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझने का आप लोगों को ज़रूरी है और थोड़ा सा क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लीजिएगा तो बहुत ही ईजिली सारे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे। तो मैं कोशिश करूंगा कि आज सारा कॉन्सेप्ट आपको और जो भी जितने टाइप्स के क्वेश्चन बनते हैं वो आप लोगों को एक ही वीडियो में कंप्लीट करा दूँ। तो चलिए देखते हैं कि क्या क्या इसके कॉन्सेप्ट होते हैं। इसमें आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट से ज़्यादा आपका अंडरस्टैंडिंग काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल करता है, क्योंकि यहाँ पे कॉन्सेप्ट कुछ ज़्यादा खास नहीं है। चलिए देखिए, सबसे पहले आपको alpha numeric symbol series is a combination of alphabet, symbols and numbers. जब भी क्वेश्चन पूछा जाएगा alpha numeric series से, वहाँ पे आप लोगों को नंबर भी रहेगा, सिंबल भी रहेगा, अल्फ़ाबेट्स भी रहेगा, तो उसका सारे कॉम्बिनेशन से क्वेश्चंस बनते हैं। Five question come from this chapter. अगर आप bank exam के प्रिपरेशन करते हैं तो आपके प्रीलिम्स में पांच क्वेश्चन बहुत ही मतलब कि हमेशा लगभग देखा जाता है और ये पांच नंबर आप बहुत ही ईजिली गेन कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कौन कौन से पॉइंट पे आप लोगों को ध्यान देना है। तो यहाँ पे सबसे पहले देख लीजिए, some important points you have to keep in your mind. सबसे पहले वॉवेल्स, वॉवेल्स आपको पता होना चाहिए, ये ए ई आई ओ यू, ठीक है। कॉन्सोनेंट्स, फिर बाकी जितने भी ये आपको अल्फ़ाबेट्स है उसे कॉन्सोनेंट बोलते हैं। नंबर्स, नंबर सभी लोगों को पता होगा। और कुछ इस टाइप के आपको, आपको सिंबल्स देखने को मिलेगा क्वेश्चन में। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इस टाइप के कुछ टाइप आप लोगों को सिंबल देखने को मिलेगा क्वेश्चन में। चलिए अब मोस्ट इंपॉर्टेंट बात करता हूँ ट्विस्टेड लाइन। अब क्वेश्चन यहाँ पे जो पूछा जाता है वो थोड़ा ट्विस्ट करके पूछा जाता है, तो वो सारा ट्विस्ट जो जो पूछा जाता है यहाँ पे मैं आप लोगों को क्लियर कर दे रहा हूँ ताकि आप क्वेश्चन में फंसे ना। यहाँ ये चीज़ बहुत कम लोग बताते हैं, इसीलिए आप लोग क्वेश्चन में फंस जाते हैं। तो चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा और कॉन्सेप्ट को समझने का कोशिश करिएगा। सबसे पहला जो ट्विस्टेड लाइन है वो है A precedes B means A will left to B, ठीक है। देखिए सबसे पहले प्रेसिड्स का जो मीनिंग होता है वो होता है पीछे, ठीक है, पिछला भाग, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा, अगर ए प्रेसिड बी मीन्स बोल रहा है तो ए जो है वो बी के पीछे है, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा ए पहले आएगा और बी मतलब बी के पीछे ए, ए है, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट है और इस तरह का हमारा आंसर बनेगा, A will left to B, ठीक है। बी के पहले ए होना चाहिए। आप यहाँ पे हिंदी में भी देख सकते हैं, ए प्रीसीड बी मीन्स जो ए है वो बी के पीछे होना चाहिए, ठीक है, बी के पहले ए होना चाहिए, ये हिंदी में है, ठीक है। होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बस इसका मीनिंग आप याद रखिएगा तो आपको क्वेश्चन में दिक्कत नहीं होगा। आगे मैं क्वेश्चन में समझाऊंगा तो ईजिली समझ में आ जाएगा।
B is preceded by A, अब यहाँ पे देखिए B is preceded by A, ठीक है। अब यहाँ पर बाई ए दिया गया है तो यहाँ पे ध्यान देने वाली है, B is preceded by B A, ठीक है। तो बी जो है वो A, it also means that A will left to B, B, ठीक है। तो इसका भी वही मीनिंग है, ठीक है। जो बी है वो ए के बाद होगा, ठीक है, मतलब ए हमेशा बी के पीछे होगा, प्रीसीडेड के मतलब पीछे है, तो आप बस इसे ही ध्यान रखिएगा। B follows A means B will write to A, B will write to A, ठीक है। B follows A, follow कर रहा तो फॉलो करने का क्या होता है, के बाद, के बाद होता है फॉलो का मीनिंग, तो means B will write to A, ठीक है। अब चौथा जो पॉइंट है वो देखिएगा, A is followed by B, A is followed by B, तो it also means that B will write to A, ठीक है। It also means that B will write to A. तो होप आप लोगों को ये सारे जो चार पॉइंट है वो समझ में आ, आ गए होंगे। कुछ नहीं, आपको बस प्रीसीड और फॉलोड का मीनिंग पता होना चाहिए। प्रीसीड का मतलब होता है पीछे और फॉलोड का मतलब होता है के बाद, मतलब उसके बाद, ठीक है। आइए अब क्वेश्चन देखते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है वहाँ पे मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। पहला जो है पॉइंट्स टू रिमेंबर है वो है give proper attention to twisted term in like preceded and followed succeed, ठीक है। मैंने पहले ही बताया कि ये सारे वर्ड्स में आप लोगों को फोकस करना अच्छे से, क्योंकि यही सब आपको क्वेश्चन में यही सब वर्ड देखने को मिलेगा। फिर काउंट कैरेक्टर फ्रॉम लेफ्ट और right in series properly because a silly mistake will make your answer wrong, ठीक है। जब भी आप काउंट करते हैं तो हमेशा ध्यान से काउंट करिए, क्योंकि बहुत सारे वहाँ पे आपको डिजिट मिल जाएंगे लगभग 20, 25, 30 तक, तो आप हल्का से भी कोई भी मिस्टेक हो जाएगा तो आपका सारा क्वेश्चन गलत हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर पहला में क्या बोल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं study the following alpha numeric series carefully and answer the question given below, ठीक है। क्वेश्चन खुद बोल रहा है कि केयरफुली पढ़े। यहाँ पे सारे क्वेश्चन दिया गया है तो यहाँ पे आप अभी कुछ नहीं करना है, ठीक है। अभी डायरेक्ट क्वेश्चन हम लोगों को पढ़ना है। तो क्वेश्चन नंबर पहला में जो बोल रहा है यहाँ पे how many numbers in the series are preceded as well as followed by alphabet, ठीक है। हाउ मेनी नंबर्स, कितने नंबर्स हैं इन द सीरीज, सीरीज में जिसके पहले, जिसके पहले और जिसके बाद आप लोगों को अल्फाबेट्स नंबर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो अल्फाबेट देखते हैं सबसे पहले नंबर्स, नंबर ढूंढते हैं हम लोग। तो नंबर सबसे पहले यहाँ से अगर देखेंगे तो नंबर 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 सबसे पहले 6 आ रहा है, तो 6 के पीछे भी आप लोगों का अल्फाबेट है और आगे भी अल्फाबेट है, तो पहला मिल गया हम लोगों को। फिर आप लोगों को अल्फाबेट देखेंगे, आ, फिर नंबर देखेंगे 9 है, 9 के पीछे तो एल है लेकिन उसके बाद डॉलर है तो अल्फाबेट ये नहीं होगा। फिर 7 है, 7 में भी नहीं होगा। फिर देखते हैं 1 है, 1 हो जाएगा क्योंकि दोनों आगे और पीछे दोनों ही आपका अल्फाबेट देखने को मिल रहा है।
तो फिर ए एट परसेंट नहीं होगा, तो एक यहाँ पे मिल रहा है और एक यहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो दो, दो इसका आंसर कितना हो जाएगा, डी नंबर। बस यही करना था, कुछ भी सॉल्व नहीं करना, आप लोगों को पेन पेपर यूज करने का भी जरूरत नहीं पड़ेगा। अब देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, if we element eliminated all the numbers in the series then which of the following element is fifth to the right of H, ठीक है। अगर हम लोग सारे जो सीरीज है उसमें से नंबर हटा देते हैं तो which of the following element is the fifth to the right of H. चलिए देखते हैं, अगर इसमें हम लोग सारा नंबर को हटा देते हैं, ठीक है, तो एच के बाद जो फिफ्थ नंबर में है राइट में कौन सा नंबर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं ये पहला हो जाएगा, ये हो जाएगा पहला, दूसरा सिक्स को हटा देना है, तीसरा, चौथा और पांचवा आई, आई। तो इसका आंसर देखिए सी नंबर हो जाएगा I. How many numbers in the series are preceded as well as followed by symbol, ठीक है, कितने ऐसे नंबर हैं जिसके आगे और पीछे दोनों ही सिंबल होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, तो यहाँ पे देख सकिएगा कितने ऐसे नंबर है। तो पहले हम लोगों को नंबर देखना है, नंबर नंबर सिक्स है पहला नंबर, इसके पीछे आके सिंबल नहीं है, ये नहीं होगा। फिर नाइन है, नाइन के एक तो अल्फ़ाबेट है और एक सिंबल है, ये भी नहीं होगा, सेवन हो जाएगा। तो पहला हम लोगों को यहाँ मिल गया, फिर हो जाएगा, फिर एक ही है यहाँ पे, सिर्फ एक ही मिला है, तो यहाँ तीसरा का आंसर वन हो जाएगा। अट्ठारह नंबर यहाँ तीसरा, इसका number B. How many numbers in the series as preceded well as followed by symbol, तो ये हो जाएगा वन, ओनली वन हम लोग को मिला। Which of the following element element is element is four to the left of the element which is fifth from right end, ठीक है। Which of the following element is fourth to the left of the element which is fifth from the right end. Right end से फिफ्थ में देखिए क्या है, तो डी परसेंटेज जी एक दो एक दो तीन चार पाँच एंड है, ठीक है। फिर क्वेश्चन क्या बोला था और, which of the following element is four to the left of the element which is, उन्नीसवां नंबर फिर से एक बार पढ़ते हैं, which of the following element is four to the left of the element which is fifth from the right end, ठीक है। तो पहले हम लोग को राइट एंड से फिफ्थ नंबर देखना है, फिर उसके बाद फोर्थ देखना है। तो यहाँ पर आइए देखते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ठीक है। फिफ्थ देख लिए राइट, अब फिर इसके लेफ्ट हम लोग को चार देखना है, तो एक दो तीन चार, तो डॉलर हमारा आंसर हो जाएगा।
यहाँ पे देख सकते हैं आंसर सी हो जाएगा। चलिए बीसवां देखते हैं। If we eliminated all alphabets in the series then which of the following element is four to the left of at the rate. At the rate से पहले जो फोर्थ नंबर है लेफ्ट, उसके फोर में क्या होगा, ठीक है। तो देखते हैं कौन सा हटाना, ऑल अल्फाबेट्स इज सारे अल्फाबेट्स को हटा देना है, ठीक ना। चलिए देखते हैं यहाँ पे, यहाँ पे बोला गया था तो हम लोगों को एट द रेट से देखना है फोर्थ नंबर, यहाँ पे सारे अल्फ़ाबेट्स को हटा देना है। तो यहाँ पे देखिए एट द रेट है, ये सेवन आ जाएगा, डॉलर आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, एल हट जाएगा और आई भी हट जाएगा क्योंकि अल्फ़ाबेट हटाने के लिए बोला है क्वेश्चन में। तो ये चौथा नंबर में हम लोगों का हैश आ जाएगा, तो इसका जो आंसर है वो बी नंबर हो जाएगा। होप वीडियो पसंद आया होगा आप लोगों को और सारा कॉन्सेप्ट समझ भी आ गया होगा। इसके नेक्स्ट जो वीडियो है उसमें मैं आप लोगों को सारा question प्रीवियस ईयर question कराने वाला हूँ और भी ढेर सारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाने वाला हूँ, तो उस वीडियो को भी मिस मत करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, अभी के लिए बाय, थैंक यू।